बेडो में सुमो बाइक की टककर में दो युवक की मौत एक रीमसरे फर बेडो थाना च्छेप्र के बेडो लोहर दगगा मार्ग पर दिग्या मीशन के समीट गुरुवार की अपराहन लगबग साड़े चार बजे एक सुमो और बाइक में आमने सामने टककर हो गई इस दुर घटना में बाइक सवार दो युवकों की मौत हो गई वहीं एक युवक गंभीर रूप से घायल हो गया हादिसे के बाद सभी घायल सड़क पर पड़े थे वहीं सुचना मिलते ही बेडो थाना प्रभारी मनीश कुमार गुपता और अस्थानी ये लोग घटना अस्थर पर पहुँचे सभी घायलों को थाना प्रभारी ने आनन भानन में इलाज के लिए सामुदाइक स्वास्तक के अंदर बेडो पहुचाया जहां चिकिस सकों ने जहांच के बाद दो युवकों को मृत खोसित कर दिया इधर मृतकों में करांजी गाउ निवासी 19 वर्सिये अमीत तिर्की पिता महिंद्र उराओं वा तुरियंबा भर्नो गुमला निवासी 18 वर्सिये पिंटू उराओं पिता सोमनात उराओं का नाम सामिल है वहीं करांजी गाउन युवासी 22 वर्षिये मनोस तिर्की पिता गोविंदा तिर्की कंभीर रूप से घायल हो गया है जिसका प्रात्मिक उपचार के बाद उसे चिकिन सकों ने बेहतर उपचार के लिए रिम्स रेफर कर दिया इधर मिली जानकारी के अनुसार तीनों युवक बाइक से दिगिया गाउं गए थे वहीं वापस अपने घर करांजी लोटने के दौरान यह दुरगटना हुई डेडो पुलिस ने दोनों युवकों का स्वबरामत कर लिया है जिसे सुक्रवार को पोश्वाटन के लिए युवक रिपो